जमीन पर बना एक निशान और उस निशान का एक रहस्य एक ऐसा रहस्य जिसका सच आपके अंदर भावनाओं का बवंडर खड़ा कर देगा यूँ तो इस निशान का आकार इनसान के बाएं पैर की तरह नज़र आता है लेकिन इसे भगवान का निशान कहा जाता है माया लोक में कहानी आज एक ऐसे रहस्य मैई तालाब की जिससे राम भक्त हनुमान का गहरा राज जुड़ा है इस तालाब के बारे में ये भी माना जाता है कि चमकते सूरज का भी इससे गहरा नाता रहा है आस्था और विश्वास का कैसा माया लोक है ये राजधानी दिल्ली से करीब बारा सो अठतर किलोमीटर दूर महराश्ट्र का एहम शहर नासिक बसा है और नासिक से करीब 27 किलोमीटर दूर पवित्र त्रेमबकेश्वर मंदिर बना हुआ है नासिक के इस त्रेमबकेश्वर मंदिर की खास एहमियत है क्योंकि ये भगवान शिव के बारा जियोतर लिंगो में से एक माना जाता है और इसी लिए हर साल दुनिया भर से लाखों हिंदू श्रद्धालू भगवान शिव के दर्शन के लिए यहां आते हैं शिव के इस धाम को तो पूरी दुनिया जानती है लेकिन यहां से महस 6 किलोमीटर के फासले पर राम भक्त हनुमान का वो जन्मस्थान भी है जिसके बारे में कम ही लोग जानते हैं नासिक्त रंबेकेश्वर हाईवे से सटा ये वो अंजनेरी गाउं है जिसका नाम हनुमान जी की मा अंजनी देवी के नाम पर रखा गया ऐसी पौरानिक मानिता है कि इस अंजनेरी गाउं के पास ही उंची पाहड़ियों में हनुमान जी का न सिर्फ जन्म हुआ बलके उनका पूरा बच्पन भी यहीं गुजरा और इनी पाहड़ियों से हनुमान जी ने सूरच को निगलने के लिए आसमान में लंबी छलांग लगाई थी हनुमान जी बच्ची में बोले हमें भूख लगी कुछ खाने को तो अंजनी माता को उस समय बंदर का रूप होता है तो वो बोलते हैं अभी क्या खिलाने तो यह पेढ़ का यह पायर का पेढ़ होता पीपल जैसा तो इसमें लाल फल हनुमान जेंदी के टाइम जैतरी में पकते हो तो यह बंदर अंदर सब खाते हैं तो इसलिए फल खाने के लिए बोले तो सामने से सूरी आ रहा था पैदी होते समय पैदे हो इनने के बाद लगे जो सूरी को खा गए पकड़ लिए फल समझ गए अंजनेरी गाओं के बाहर ही हनुमान जी की विशाल मूरती वाला ये मंदर बना है हमारे सफर की असल शुरुआत भी इसी मंदर से होती है हमें बताया गया कि इस जगे से मंदर यानि हनुमान जी के रहसे मई तालाब तक हमें उची चढ़ाई चड़नी पड़ेगी तीन पहाडों को भी पार करना होगा हनुमान जी के जन्मस्थान तक पहुचने के लिए जंगल के बीच करीब तीन घंटे तक पैदल सफर तै करना पड़ता है और वहाँ से आपके दूसरी पहाड़ी पे कुछ सीडिया लग जाती है वहाँ से आपको चड़ना उपर स्टाइट करना होता है हनुमान जी के मंदिर से निकल कर हम अंजनेरी गाउं में पहुचे जहां से पहाड़ पर चढ़ाई का रास्ता खुलता था उँची पहाड़ियां कच्चे रास्ते और साथ ही जंगली जानवरों का खौफ बारिश का मौसम हो तो इस गाउं का सफर और भी ज्यादा मुश्किल हो जाता है क्योंकि जिस जगे हमें पहुचना है वो समुद्र की सातह से करीब बायाले सौफिट की उचाई पर है हमने अपनी कार पहले पहाड़ पर चढ़ने के बाद छोड़ दी और आगे का सफर पैदल ही शुरू कर दिया एक पहाड़ी तो अब हम इस कार के सहरे चढ़ चुके हैं लेकिन अब सामने ये जो आप दूसरा पहाड़ देख रहे हैं हमें इस पहाड़ को पैदल ही चढ़ना होगा और इस पहाड़ पर पहुचने के बाद हमें एक और पहाड़ चढ़ना होगा जहां पर बताया जाता है कि मौजूद हैं बजरंग बली की निशानिया तो आई आगे बढ़ते हैं उन्हीं को याद करते हुए हनुमान जी के गाउं का सफर जितना मुश्किल है उतना ही गहरा है उनके तालाब का राज ये तालाब को याम तालाब नहीं है इसके पीछे एक रहस्यमई कहानी छुपी है क्या है वो कहानी ये जानने के लिए उस तालाब का सफर तै करना होगा अंजिनेरी गाउं के पहाड की ये वो आखरी जगे है जहां खाने पीने की चीजें ले जाए जा सकती है और यहीं से दूसरे पहाड की चढ़ाई शुरू होती है दूसरे पहाड की चढ़ाई के शुरुआती हिस्से में ही सेक्डों साल पुरानी ये सीडिया मिलती है कहीं इन सीडियों की हालत ठीक है तो कहीं ये पूरी तरहे से धुस्त हो चुकी है इन सीडियों से आगे फिर शुरू होता है इस मुश्किल सफर का सबसे लंबा और ठका देने वाला बड़ा हिस्सा आगे की चड़ाई अब हमें बड़े ही संभल कर करनी होगी क्योंकि बारिश के मौसम में ये रास्ता बड़ा ही फिसलन भरा हो जाता है अगर जरा भी पैर फिसला तो गय सीधे कई फुट नीचे और बचने की कोई उम्मीद नहीं गाउं हनुमान जी का हो और बंदर नहों ऐसा कैसे हो सकता है गाउं के पूरे रास्ते में आपको बंदरों का जुन्ड मिलेगा वैसे तो ये बंदर किसी को परिशान नहीं करते लेकिन अगर इने शक हो गया कि आपके पास खाने पीने की चीज़े हैं तो फिर समझ लीजिए कि आपके साथ लूट बाट भी हो सकती है हनुमान जी के जन्म स्थान पर बंदरों की बड़ी ठाक है इसलिए इन से दूर रहकर ही निकलना बेहतर है चड़ाई करते वक्त हमें रास्ते में ये कुछ प्राचीन गुफाएं नजर आई बताया जाता है कि बार्वी सदी में जैन साधू इन्हीं में बैटकर तपस्ता किया करते थे पहाड पर करीब दो घंटे की चड़ाई करने के बाद हम इस रहस्यमाई तालाब तक पहुँच गए इस तालाब के बारे में ऐसी मानिता है कि इसका राम भक्ता हनुमान जी के साथ गहरा नाता है ऐसा भी बताया जाता है कि ये तालाब हनुमान जी की वज़े से ही अस्तित्व में आया है और इसके पीछे एक पौराने कहानी भी बताई जाती है क्या हकीकत है इस तालाब की? क्या छिपा है इसमें राज? ये जानने के लिए हमें अभी एक और याने तीसरा पहाड भी चड़ना होगा हम वहाँ जाएंगे उस उचाई पर जहां से इस रहस्य मैट आलाग का टॉप एंगल व्यू भी आपको दिखाएंगे तीन उचे उचे पहाड और फिर उनके पाद वो रहस्य मैट आलाग वो तालाब जो बारा महीने पानी से भरा रहता है ये कभी नहीं सूखता इस तालाब के बारे में ऐसा माना जाता है कि ये राम भक्त हनुमान के पैर का निशान है नासिक के अंजिनेरी गाउं के इस तीसरे और आखरी पहाड की चड़ाई ज्यादा मुश्किल नहीं है सीडियों के जरिये दस मिनिट में ही इतनी उचाई पर पहुँचा जा सकता है जहां से रहस्य मैट तालाब का पूरा आकार साफ नजर आता है पहाड की सबसे उची चोटी से जो नजारा दिखाई देता है वो हैरान कर देता है दरहसन उचाई से इस रहस्य मैट तालाब की शकल किसी भीमकाई इंसान या बंदर के बाएं पैर के पंजे जैसी नजर आती है इस तालाब के आकार को लेकर एक दंद कथा है हमने जब तालाब के आकार के बारे में पता करने की कोशिश की तो हमें बताया गया कि ये हनुमान जी के बाएं पैर का निशान है हनुआन जी ने जब सूरज को निगलने के लिए छलांग लगाई थी तो उन्होंने बाएं पैर पर बल दिया था और उपर की ओर उछले थे उसी वक्त यहाँ पर उनके पैरों के बल से एक गढ़ा बन गया जिसने की बाद में एक तालाप की शक्ल ले ली तो उनको माने बेजाता है तो यह बताई कि उनके बाएं पैर का निशान दिख रहा है वो निशान कैसे बन गया हो जागे वह तो उन्होंने टेका ना उड़ांगे ते समय जिए ग्राशन करने को तो कुछ वन चलिया है वह गाना तो उसी टाइम उनका वो पाव का निश्यान पातार से गंगा आया तो तलाव पड़ा है धार्मिक कथाओं के मुताबिक जिस वक्त हनुमान जी ने सूरज को निगलने के लिए चलांग लगाई थी उस वक्त सूरज उगी रहा था यानि कि उन्होंने पूर्व की दिशा में चलांग लगाई होगी इस कमपस की मदद से हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर क्या वाकई में पूर्व की दिशा थी देखिए कमपस भी हमें ये बता रहा है कि जिस दिशा में ये पंजा है वो दिशा भी पूर्व की ही है पंजे नुमा तालाब की दिशा का पूर्व की और होना भी लोगों के उस धारमे के विश्वास को और बल देता है कि ये तालाब हनुआजी के बच्पन की निशानी है जिस पहड़ पर ये तालाब मौजूद है वो महराश्ट की सहयाधरी परवत शंकला का हिस्सा है इस तालाब की लंबाई करीब सौ मीटर है और ये दस मीटर से लेकर पचीस मीटर तक चोड़ा है बताया जाता है कि ये तालाब दस फुट से ज्यादा गहरा है लेकिन इसका पानी कभी सूकता नहीं है और गर्मी के महीनों में भी ये तालाब पानी से लबालब भरा रहता है हनुमान जी के पैर का निशान जितना मायावी है उतनी मायावी इसकी कहानी भी है अंजनेरी गाओं का सिर्फ ये तालाब ही नहीं बलकि यहाँ पर कई ऐसी निशानिया भी मौजूद है जिने लोग आज भी हनुमान जी से जोड कर देखते हैं अंजनेरी गाओं में इस तालाब के पास ही एक छोटी सी गुफा भी मौजूद है यहाँ लोगों का मानना है कि इसी गुफा में अंजनी माता ने हनुमान जी को जन दिया था बंदरों के राजा सुगरीव से जुडने से पहले हनुमान जी का बचपन इन ही पहाडों पर मौजूद जंगलों में गुजरा है तालाप के पास ही दो छोटे छोटे मंदिर भी है एक मंदिर में रखी मूर्ती में नन्ने हनुमान जी अपनी मा अंजना की गोद में बैठे हैं तो दूसरे मंदिर में बालक हनुमान जी मा अंजना की मूर्ती के बगल में बैठे नजर आते हैं हनुमान जैन्ती के मौके पर इन मंदिरों में भारी भीड होती है कि इस इस्चनियरी गाउं को राम भक्त हनुमान का जन्म स्थान माना जाता है लेकिन हनुमान के जन्म स्थान को लेकर विवाद भी रहा है अंजनेरी के अलावा गुजरात के डांग जिले में अंजना परवत की अंजनी गुफा को हनुमान जी का जन्मिस्थान माना जाता है इसके अलावा हर्याना के कैथल और जहारखंड के गुमला जिले में अंजन गाउं की एक गुफा को भी हनुमान जी का जन्मिस्थान कहा गया है ऐसी मानिता है कि इसी जिले के पाल कोट प्रखंड में बाली और सुग्रीव का राज था ऐसी धारणा भी है कि हनुमान जी करनाटक में पैदा हुए पंपा और किशकिंधा के खंडर अब भी हामपी में देखे जा सकते हैं हनुमान जी के जर्म से जुड़ी हकीकत चाहें जो भी हो लेकिन अंजनेरी गाओं के लोग यहां मौजूद तमाम निशानियों को हनुमान जी से ही जोड़ कर देखते हैं कथा, कहानिया और विश्वास विश्वास एक तलाब पर और उस तलाब के आकार पर आस्था और विश्वास का कैसा माया लोग है ये माया लोग